मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्वेश्चन आता है कि सर हमने digital marketing course pursue कर लिया है, कंप्लीट कर लिया है, लेकिन हम उसके बाद करें क्या? सो गाइज मैं बताऊंगा आपको कि आप digital marketing का कोर्स करने के बाद क्या कर सकते हैं। गाइज अप्रॉक्सीमेटली digital marketing का कोर्स 3 मंथ्स का होता है और उसके अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट कॉन्सेप्ट सिखाए जाते हैं, जैसे affiliate marketing, drop shipping, search engine optimization, SEO, SMO and बहुत सारी चीज़ें आपको सिखाई जाती हैं। सो गाइज उसमें से आपको सेलेक्ट करना है कि आपको कौन सा कॉन्सेप्ट ज़्यादा अच्छा लग रहा है जिसमें आप रिलायबल हो और आप उसे अच्छे से कर सकते हो। फॉर एग्जांपल जैसे आपको SEO बहुत अच्छा करना आ गया है और आपको करना अच्छा लगता है, तो आप सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के अंदर एक अपना नीश सेलेक्ट कर लें, यानी कि कैटेगरी सेट कर लें, जैसे कि sports, music, technology and food, और ऐसे ही बहुत सारे नीश मार्केट के अंदर अवेलेबल है। सबसे पहले आपको कॉन्सेप्ट चूज करना है एंड उसके बाद नीश चूज करना है। एंड गाइज ये सब करने के बाद ऑनलाइन बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं, वहाँ पे आप अपनी प्रोफाइल क्रिएट करिए, जैसे Internshala, Fiverr, Upwork and LinkedIn. ऐसे प्लेटफॉर्म्स पे आप अपनी प्रोफाइल क्रिएट करिए और फ्रीलांसिंग वर्क स्टार्ट कर दीजिए। और अगर आपको कोई फ्रीलांस वर्क भी नहीं मिलता है, 99% मिल जाता है, बट अगर नहीं मिलता है तो आप अपनी ही वेबसाइट स्टार्ट कर सकते हो। सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है ये digital marketing course का। सो गाइज ऐसे ही एजुकेशन कंटेंट के लिए आप Appsquadz Education को सब्सक्राइब करें।